हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं एस एस चंद्रावत। स्वागत है सभी का आदर्श एजुकेशन ग्रुप के ऊपर। आदर्श एजुकेशन ग्रुप के इस ऐप के ऊपर आप लोगों को सभी क्लासेस उपलब्ध करवाई जा रही है, तो आप लोग अपने मित्रों के साथ इसको अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी प्यारे मित्र आप इसका लाभ प्राप्त कर सकें। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए मैं फिर से लेकर हाजिर हो गया हूं BSc first year chemistry. BSc first year chemistry के अंदर मैं आप लोगों को atomic structure पढ़ा रहा हूं, जो इनऑर्गेनिक chemistry का फर्स्ट लेसन है। इनऑर्गेनिक chemistry के फर्स्ट लेसन में जो atomic structure है, इसमें अपना टॉपिक चल रहा है क्वांटम संख्याएं। पिछली सेशन में मैंने आप लोगों को बताया है कि क्वांटम संख्या क्या होती है। कोई भी इलेक्ट्रॉन होता है, उस इलेक्ट्रॉन की स्थिति, उस इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, उसकी प्रकृति के बारे में संपूर्ण जानकारी आप लोगों को यदि चाहिए तो वो चार क्वांटम संख्याएं देती है, ठीक है। और इन चार क्वांटम संख्याओं में अपन ने बात की है, पहली है मुख्य क्वांटम संख्या, दूसरी द्विगंशी क्वांटम संख्या, तीसरी चुंबकीय क्वांटम संख्या और चौथी है आपकी चक्रण क्वांटम संख्या, ठीक है। तो प्यारे मित्रों, अपन ने पिछले सेशन में मुख्य क्वांटम संख्या के बारे में बात कर ली है। जिन भी प्यारे मित्रों ने वो सेशन नहीं देखा है वो ध्यानपूर्वक आप लोग उसको कंप्लीट कर लें, ठीक है ना। शुरू करते हैं अपन आज का सेशन और इसमें आप लोगों के लिए मैं लेकर हाजिर हो गया हूं द्विगंशी क्वांटम संख्या, और इसके बारे में मैं आपको विस्तार पूर्वक यहाँ पर बातें बताने वाला हूं। आप लोग ध्यानपूर्वक इसको सुनते रहें, साथ में इसको नोट भी करते रहें, ठीक है। तो द्विगंशी क्वांटम संख्या के बारे में बात करें प्यारे बच्चों, तो देखो द्विगंशी क्वांटम संख्या जो होती है ना, ये बताती किसके बारे में है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए। द्विगंशी क्वांटम संख्या उपकोष के बारे में बताती है। किसके बारे में बताती है? उपकोष के बारे में बताती है। यानी कि जो उपकोष होते हैं, इस उपकोष की आकृति कैसी होगी, किसी भी उपकोष की आकृति कैसी होगी। इसके अलावा उपकोष जो होते हैं, या फिर अपन बात करते हैं इस उपकोष के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है, इस इलेक्ट्रॉन के कक्षीय कोणीय संवेग, कक्षीय कोणीय संवेग, इसके बारे में बताती है कौन? आपकी द्विगंशी क्वांटम संख्या, ठीक है ना। तो दो चीजों के बारे में बताएगी, पहला तो उपकोष की आकृति के बारे में बताएगी आप लोगों को, और सेकंड आप लोगों को बताएगी क्या, इलेक्ट्रॉन की कक्षीय कोणीय संवेग के बारे में बताती है, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पूछा जाता है आप लोगों से कि कौन सी क्वांटम संख्या किस बारे में बताती है, ठीक है ना। तो ध्यान रखना है आप लोगों को उपकोष की आकृति के बारे में और इलेक्ट्रॉन के कक्षीय कोणीय संवेग के बारे में कौन बताता है आपको, द्विगंशी क्वांटम संख्या बताती है, ठीक है ना। तो ये बात आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखनी है, ठीक है ना। आप देखो, मैं आप लोगों को साथ साथ इसको लिखाते भी चलता हूं नोट्स के रूप में, ठीक है। देखो, द्विगंशी क्वांटम संख्या जो होती है मैंने आप लोगों को बता दी है, क्या लिखेंगे इसके बारे में, यह उपकोष की आकृति एवं इलेक्ट्रॉन के कक्षीय कोणीय संवेग, कक्षीय कोणीय संवेग जो है के बारे में बताती है, के बारे में बताती है, कक्षीय कोणीय संवेग के बारे में बताती है। साथ ही एक और बात आपको ध्यान रखना है, इसका जो मान होता है इसका मान मुख्य क्वांटम संख्या पर निर्भर करता है। आप लोग ध्यान रखेंगे, इसका मान मुख्य क्वांटम संख्या, मुख्य क्वांटम संख्या क्या होती है, स्मॉल n के मान पर निर्भर करता है। यानी कि द्विगंशी क्वांटम संख्या जिसको अपन L से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इस द्विगंशी क्वांटम संख्या L का जो मान होगा वो मुख्य क्वांटम संख्या N पर निर्भर करता है। कैसे करता है, तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि किसी भी मुख्य क्वांटम संख्या के लिए, किसी भी मुख्य क्वांटम संख्या के लिए L का मान सदैव 0 से n-1 के मध्य होता है। ठीक है, 0 से n-1 के मध्य होता है। तो आपको ध्यान रखना है विद्यार्थियों कि किसी भी मुख्य क्वांटम संख्या के लिए जो द्विगंशी क्वांटम संख्या L है इसका मान सदैव 0 से किसके मध्य होगा, n-1 के मध्य होगा। जैसे मैं आपको बताता हूं, यहां पर मुख्य क्वांटम संख्या n का मान और आगे बात करते हैं अपन L, द्विगंशी क्वांटम संख्या L का मान कितना होगा, 0 से n-1 तक, 0 से n-1 तक होगा। ठीक है, जैसे देखो इधर n का मान यदि n का मान भी कितना है, 0 है, तो L का मान भी कितना होगा, 0 से n minus 1, यानी कि 0 में से 1 घटाएंगे तो क्या आएगा, 0, यानी कि यहां पर क्या जाएगा, n का मान, L का मान क्या जाएगा, 0। यदि n का मान कितना है, 1 है, तो L का मान क्या होगा, 1 तो हो जाएगा क्या, 0, और 1 माइनस 1 करेंगे, एक मिनट, यहां पर आप लोग जो है n का मान अपन बात करते हैं तो थोड़ा सा मिस्टेक यहां पर है। आप लोगों को पता है n का मान मिनिमम कितना होता है, 1, क्योंकि n क्या है, कोष की संख्या है और कोष हमेशा 1 तो होगा ही। यहां पर क्या करेंगे अपन, n का मान सबसे पहले 1 रखेंगे, ठीक है। अब देखो n का मान अपन ने 1 रखा तो यहाँ पर क्या आएगा, 0 से n minus 1 है, यानी कि 0 से n minus 1, 1 में से 1 गया तो कितना आएगा, 0, ठीक है। तो 0 से 0 तक यानी कितना आ जाएगा, एक मान 0 यहाँ पर आ जाएगा। n का मान यदि 2 रखे थे अपन तो 2 रखने पर क्या आ जाएगा, 0, तो अपने पास मान है इसी। साथ ही n minus 1 करेंगे अपन, n minus 1 करते कितना आएगा, 2 माइनस 1 करते कितना आएगा, 1, यानी कि 2 मान यहाँ पर संभव है, 0 और 1 संभव है। यदि n का मान अपन ने 3 रखा तो कितने मान संभव है, तो देखो भाई यहाँ पर क्या होगा, n का मान अपन ने 3 रख दिया है तो एक मान तो 0 आना ही है। इसके अलावा n minus 1 अपन ने किया तो कितना आएगा, 3 माइनस 1 करेंगे तो 2 आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा, ठीक है। अब बचा कितना, 0 और 2 के बीच में क्या आएगा, 1 और आएगा, ठीक है। तो 0 1 और 2, इन कितने मानों के टोटल 3 मान यहाँ पर संभव है, ठीक है। n के मान यदि 4 हो जाता है तो कितना आएगा, मैंने बताया ना 0 से n minus 1 तक, यानी 0 से कहां तक, 2 तक। तो वैसे ही इसमें 0 तो होगा ही सही, साथ ही n minus 1, 4 में से 1 तो कितने, 3, यानी अधिकतम मान कितना होगा, 3। अब इन दोनों के बीच में क्या आएगा, 1 भी आएगा और 2, यानी कुल कितने मान हो गए, 4 मान यहाँ पर हो गए, ठीक है ना। तो इस प्रकार से इस L का जो मान है वो किस पर निर्भर कर रहा है, इस n के मान पर निर्भर करता है, ठीक है ना। अब आगे बात करते हैं अपन, तो देखो भाई इस L के मान के आधार पर अपन क्या करते हैं, उपकोषों के बारे में बताते हैं। किसके बारे में बताते हैं, उपकोष के बारे में बताते हैं। जैसे यदि L का मान 0 होता है, L का मान कितना होता है, 0 होता है, तो उसे अपन बोलते हैं क्या, n का मान अपन बात करें 0, ठीक है। L का मान क्या है, 0 है, यानी एक ही मान है। यहाँ पर कितना मान है, एक ही मान है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, L का मान कितना है, 1। देखो मैं यहां पर थोड़ा सा आपको बता देता हूं L के मान। देखो L के मान अपन यहां पर देखें तो कितने हैं अपने पास, देखो अपने पास यहां पर L का 0, 0 मतलब कितना मान है, एक मान है अपने पास, ठीक है। 0 और 1 यानी कितने मान है टोटल, 2 मान। संख्या देखना है आप लोगों को, ठीक है। यहाँ पर कितने हैं, 1 2 3, 3 मान है, 1 2 3 और 4, इस प्रकार से यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर मान बता दिए गए हैं, ठीक है मेरे बच्चों। तो यहाँ पर आप लोगों को बता दिया गया है कि मुख्य क्वांटम संख्या जो होती है, इस मुख्य क्वांटम संख्या के लिए L का मान सदैव क्या होगा, 0 से n-1 के मध्य होता है, अर्थात n के मान पर L का मान निर्भर करता है, ठीक है ना। अब L का मान यदि 1 है तो कितना उपकोष संभव है, एक ही उपकोष संभव है, ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है। N का मान, L का मान क्या बताता है, मैंने आपको बता दिया, ये उपकोष के बारे में बताता है। किसके बारे में बताता है, उपकोष के बारे में बताता है। L का मान 1 है तो उपकोष भी कितना होगा, 1, कौन सा, S। L का मान 2 है तो उपकोष भी 2 संभव है, S और P। 3 है तो कौन से संभव है, S, P और D संभव है। 4 है तो S, P, D और F, ये 4 उपकोष यहां पर संभव है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे यहां पर कि एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं मैं आप लोगों को, क्या बताया मैंने आप लोगों को यहां पर, देखो द्विवंशी क्वांटम संख्या उपकोष की आकृति के बारे में और इलेक्ट्रॉन के कोणीय संवेग के बारे में बताती है। इसका मान मुख्य क्वांटम संख्या n के मान पर निर्भर करता है। किसी भी मुख्य क्वांटम संख्या के लिए L का मान सदैव 0 से n-1 के मध्य होता है। N का मान 1 है तो L का मान 0 होगा, ठीक है। 2 है तो 0 1 होगा, 3 है तो 0 1 2 होगा और 4 है तो 0 1 2 3 होगा, ठीक है। L के मान, टोटल मान अपन देखें तो ये एक ही मान है, यहाँ पर 0 और 1 2 मान है, 0 1 और 2 3 मान है, 0 1 2 3 यानी टोटल 4 मान है, ठीक है। जितने मान होते हैं L के उपकोष भी उतने ही संभव होते हैं। जैसे कि एक मान है तो उपकोष कितना संभव है, यहाँ पर एक संभव है S, 2 है तो 2 S और P संभव है, 3 है तो S, P और D संभव है, 4 है तो S, P, D और F यहाँ पर संभव है, ठीक है। तो ये बात हो गई आप लोगों की द्विदर्शी क्वांटम संख्या के बारे में कि कोई भी n का मान जो होगा उसके ऊपर L का मान निर्भर करता है, ठीक है। यहां तक बात समझ में आ गई सभी को। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मैं बात करता हूं यहां पर, तो आपने यहां पर देखा कि मैंने लिखा है S, P, D और F, ये चार प्रकार के उपकोष मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। अब ये S, P, D, F नाम किस प्रकार से दिए गए, ठीक है, ये उपकोष जो होते हैं इनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होती है, इन सभी के बारे में अपन यहां पर चर्चा करेंगे प्यारे दोस्तों, ठीक है। तो देखो आप लोगों को जो है द्विदर्शी क्वांटम संख्या L का मान दिया हुआ है इस प्रकार से, देखो 0 1 2 3 इस प्रकार से मान लेते हैं मान दे दिया है। इनके लिए उपकोष कौन सा संभव है, L का मान 0 होता है तो उपकोष संभव है S, एक ही हो सकता है, आपको पता है। L का मान 1 है तो उपकोष कितने कौन सा होगा, P होगा, 2 है तो D होगा, 3 है तो F होगा, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है।
ठीक है, L का मान कितना होगा? 0, तो कौन सा उपकोश संभव है? S उपकोश। L का मान 1 है तो P उपकोश संभव है, ठीक है, 2 है तो D और 3 है तो F उपकोश यहां पर संभव होता है। इनकी आकृतियां भी आप लोगों को यहां पर जानकारी होनी चाहिए कि इनकी आकृति क्या होती है। तो देखो प्यारे बच्चों, एस कक्षक की आकृति होती है कैसी? गोलाकार। क्या होती है? गोलाकार। पी कक्षक, पी उपकोश की आकृति कैसी होती है? पी उपकोश की आकृति होती है डंबलाकार, ठीक है। डी की आकृति होती है द्विडंबलाकार, द्विडंबलाकार, ठीक है। एफ की आकृति होती है जटिल, ठीक है ना। अब कभी आप लोगों से यह भी पूछ लिया जाता है कि ये कहां से लिए गए हैं, ठीक है ना। चारों जो वर्ड है एस, पी, डी और एफ, ये वर्ड कहां से लिए गए हैं, तो ये अतिरिक्त जानकारी आप लोगों को यहां पर पता होनी चाहिए। एस जो होता है ये लिया गया है शार्प से। किससे लिया गया है? शार्प। देखो ये शार्प जो है ये स्पेक्ट्रमी रेखाएं हैं। क्या ये स्पेक्ट्रम रेखाएं हैं, और इन स्पेक्ट्रम रेखाओं से क्या लिए गए हैं? इनके नाम लिए गए हैं, ठीक है ना। जैसे शार्प है, ठीक है, शार्प को अपन हिंदी में बोल सकते हैं यहां पर स्पष्ट, स्पष्ट, ठीक है। पी लिया गया है कहां से? प्रिंसिपल से, प्रिंसिपल से लिया गया है, जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं प्रधान, ठीक है। डी लिया गया है डिफ्यूज से, डिफ्यूज मतलब होता है बिखरा हुआ, बिखरा हुआ, ठीक है। एफ मतलब होता है फंडामेंटल, फंडामेंटल, ठीक है। तो ये अपने पास यहां पर आ गया है, एफ फंडामेंटल होता है, और फंडामेंटल का मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब हो जाएगा मूलभूत, मूलभूत, ठीक है। तो देखो प्यारे बच्चों, अपन ने बात की है L का मान 0 किसके लिए होता है? S उपकोष के लिए, 1 किसके लिए होता है? P उपकोष के लिए, 2 D के लिए और 3 F के लिए होता है। S उपकोष की आकृति ध्यान रखनी कौन सी होती है? गोलाकार होती है। P उपकोष की आकृति डबलाकार होती है, D की आकृति द्विडबलाकार और F की आकृति जटिल होती है। ये S, P, D और F लिए कहां से गए हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये स्पेक्ट्रम रेखाओं से लिए गए हैं। शार्प जो होती है उससे लिया गया है S स्पष्ट, ठीक है, प्रिंसिपल से लिया गया है P, diffuse से लिया गया है D और फंडामेंटल से लिया गया है F। तो इस प्रकार से कुल 4 उपकोष होते हैं और उन चार उपकोषों की आकृति किस प्रकार की होती है इसके बारे में कौन बताता है आपको? ये द्विगंशी क्वांटम संख्या बताती है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो यह था अपना द्विगंशी क्वांटम संख्या के बारे में एक सामान्य सी बात जो अपन को यहां तक याद होनी चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये जो द्विगंशी क्वांटम संख्या है, मैंने आपको बता दिया है यहाँ पर कि द्विगंशी क्वांटम संख्या एक तो उपकोष के बारे में बताती है, उपकोष की आकृति के बारे में बताती है, ठीक है ना। साथ ही दूसरी बात मैंने आपको यहाँ पर और की थी कि ये इलेक्ट्रॉन के कक्षीय कोणीय संवेग के बारे में भी बताती है, ठीक है ना। तो इसके द्वारा द्विगंशी क्वांटम संख्या जो होती है, द्विगंशी क्वांटम संख्या द्वारा इलेक्ट्रॉन का कक्षीय कोणीय संवेग, कक्षीय कोणीय संवेग भी निम्न प्रकार ज्ञात कर सकते हैं, निम्न प्रकार ज्ञात कर सकते हैं। अब कैसे ज्ञात करते हैं भाई बच्चों, देखो इधर, तो देखो द्विगंशी क्वांटम संख्या जो होती है इसके अनुसार हम किस प्रकार से ज्ञात करते हैं, तो देखो कोणीय संवेग को अपन लिखते हैं जिससे MVR से, आप लोगों ने पढ़ा है MVR बराबर h/2 पाई, कहां पर पढ़ा है अपन ने, ये बोर के परमाणु मॉडल के अंदर अपन ने इसको पढ़ा है। MVR क्या होता है, कोणीय संवेग होता है जो h/2 पाई के बराबर होता है। यहां पर ध्यान रखना है कि यहां पर इंटू में एक और चीज होगी और वो क्या है, तो वो होगी L into L plus 1, ठीक है ना, L into L plus 1 यहां पर ये इंटू में है इस प्रकार से, ठीक है ना। तो ये L क्या है यहां पर, L क्या है यहां पर, L यहां पर है द्विगंशी क्वांटम संख्या, ठीक है ना। तो इस प्रकार से अपन MVR जो क्या है एक प्रकार का कक्षीय कोणीय संवेग है, इसको h/2 pi root L L plus 1 से अपन इसको ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो द्विगंशी क्वांटम संख्या से अपन कक्षीय कोणीय संवेग भी ज्ञात कर पाते हैं, तो ठीक है प्यारे बच्चों। तो अपन ने क्या बात की है, अपन ने बात की है कि द्विगंशी क्वांटम संख्या जो होती है एक तो उपकोष की आकृति के बारे में बताती है, ठीक है। मैंने आपको बताया कोष के अंदर उपकोष होते हैं, कुल 4 प्रकार के अपन पढ़ते हैं, S, P, D और F प्रकार के। आगे भी होते हैं फिर आप लोगों के जैसे G, H, इस प्रकार से आगे भी बढ़ते जाते हैं, परंतु अपन को कितना पढ़ना है, केवल 4 ही उपकोष पढ़ना है, S, P, D और F। इनका कहाँ से कौन सी स्पेक्ट्रम में रेखाओं से लिए गए हैं ये भी मैंने आपको बता दिया है, उनकी आकृति क्या होती है ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। साथ ही मैंने आप लोगों को क्या बता दिया, मैंने आपको बता दिया है कि जो उपकोष होते हैं ये जितने भी उपकोष हैं इनके अलावा द्विगंशी क्वांटम संख्या बताती है किसके बारे में, इलेक्ट्रॉन के कक्षीय कोणीय संवेग के बारे में भी बताती है, ठीक है ना। तो ये थी आपकी द्विगंशी क्वांटम संख्या की क्लास जिसके बारे में मैंने आपको विस्तार से यहाँ पर बातें बता दी है। आशा करता हूँ सभी प्यारे बच्चों को यहाँ तक की विषय वस्तु समझ में आ गई है, और यदि आपको ये समझ में आ गई है तो आप लोग अपने मित्रों के साथ इसको अधिक से अधिक शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें प्यारे बच्चों, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय दोस्तों।